नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel government job preparation पर। दोस्तों, जैसा कि पता है, मैं यहाँ पर इलाहाबाद यानी कि A S C R O A R O group C और अगर आप गंडी परिषद की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो यहाँ पर मैंने सीरीज़ स्टार्ट की है और मैं आपको एक प्लेलिस्ट बना कर दे दूँगा AHC मंडी परिषद प्रिपरेशन। आप वहाँ से मेरे सारे वीडियोज़ देख पाएंगे जिसमें मैं इतिहास, राज्य व्यवस्था, इंग्लिश और सामान्य विज्ञान, ये सारे के सारे क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे जो बहुत बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन होंगे, काफ़ी अच्छे क्वेश्चंस होंगे। आप लोगों सारे की सारी सीरीज़ को ज़रूर देखें, आपको पूरा का पूरा बेनिफिट एग्जाम में मिलेगा। और मैं सीरियल से उन सीरीज़ को ख़त्म करूंगा। जैसे कि अगर मैं इतिहास को लेकर चलूँगा तो इतिहास में सबसे पहले एंशिएंट हिस्ट्री के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होंगे, फिर उसके बाद मिडवल हिस्ट्री और फिर मॉडर्न हिस्ट्री के होंगे। इसी तरह से सारे टॉपिक्स में सीरियल से चलेंगे और लास्ट तक पूरा टॉपिक फिनिश करेंगे और 25 क्वेश्चंस की सारी क्विजेज रहेंगी। तो इन सारी क्विजेज को आप लोग ज़रूर देखें। और दोस्तों, अगर आपको नहीं मिल रही है तो मैं इसका प्लेलिस्ट बना दूंगा, आपको एक साथ सारी क्विजेज हर टॉपिक की मिल जाएंगी, तो उनको आप देख पाएंगे। तो इसी सीरीज़ में मैंने पहला वीडियो ऑलरेडी इतिहास भाग वन अपलोड कर दिया है अपने चैनल पर, नहीं देखा है तो आप वहां से देख लें, या मैं प्लेलिस्ट बना कर दे दूँगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ से आप देख पाएंगे। दूस उसी सीरीज़ को कंटिन्यू रखते हुए आज उसी का इतिहास का भाग दो यहाँ पर प्रोवाइड किया जाएगा, ठीक है। और बिल्कुल सीरियस से चल रहा हूँ। शुरुआत में मैंने पाषाण काल इन सब चीज़ों को डिस्कस किया है, उसके बाद फिर आगे डिस्कस करेंगे, फिर नेक्स्ट इसी तरह से सीरियल से हम लोग चलेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा वीडियो। तो देखिए, पहला जो क्वेश्चन है वह है, बुद्ध ने अपना प्रथम प्रवचन कहाँ दिया था? तो दोस्तों, भगवान बुद्ध ने जो अपना प्रथम प्रवचन दिया था सभी को पता होना चाहिए, सारनाथ में दिया था, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर हो जाता है। सारनाथ में कहाँ पर? ऋषिपत्तनम में इन्होंने अपना प्रथम प्रवचन दिया था और जिसे बौद्ध ग्रंथों में धर्मचक्र प्रवर्तन कहा गया, तो ये ध्यान रखिए, ठीक है। और दोस्तों, इन्होंने जो अपना प्रथम उपदेश दिया, जो अपने उपदेश उपदेश दिए थे भगवान बुद्ध ने, ये जनसाधारण की उस समय जो भाषा थी पाली भाषा, उसमें दिए थे। तो ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है, तो इसको भी ध्यान में रखें। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि बौद्ध धर्म निम्नलिखित में से किन मतों पर विश्वास करता है? तो दोस्तों, यहाँ पर जो मत है देख लेते हैं। पहला है कि दुनिया दुखों से भरी है, जी बिल्कुल इस मत पर बौद्ध धर्म विश्वास करता है। दूसरा है लोगों को दुख उनकी इच्छाओं के कारण होते हैं, ये भी बौद्ध धर्म का मत है। और तीसरा है आपका, यदि इच्छाओं पर काबू पा लिया जाए तो निर्वाण मिल जाएगा, यह भी बौद्ध धर्म का मत है। नेक्स्ट है आपका, ईश्वर और आत्मा के अस्तित्व को स्वीकार करना चाहिए, ये बौद्ध धर्म का मत नहीं है। तो इस प्रकार से आपका ए, बी और सी यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। तो देख लेते हैं ऑप्शन में, तो उससे यहाँ पर ऑप्शन दिया हुआ है ए, बी तथा सी, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है कि धातु से बने सिक्के सबसे प्रथम प्रकट कहाँ हुए थे? तो धातु से बने सिक्के जो हैं सबसे पहले बुद्ध काल में, बुद्ध के काल में प्रकट हुए थे, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर सी सही आंसर हो जाता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर थोड़ा सा इसके बारे में जानकारी मैं दे दूँ और आपको कि भारत के प्राचीनतम धातु के सिक्कों को जो पाँचवीं अथवा छठी शताब्दी ईसा पूर्व के थे, बुद्ध काल में जो प्रकट हुए थे, पंचमार्क अथवा आहत सिक्के कहा जाता था इन्हें, ठीक है। ये अधिकांशतः चांदी के थे, परंतु कुछ तांबे के आहत सिक्के भी प्राप्त हुए थे। इन्हें आहत इसलिए कहा जाता था क्योंकि इन पर अलग से ठप्पा मारकर विभिन्न प्रतीक अंकित किए गए हैं। इन पर अलग से ठप्पा मारकर क्या है, विभिन्न प्रतीक अंकित किए गए हैं, जिसकी वजह से इन्हें आहत सिक्के भी कहा जाता था। ऐसे सिक्के समूचे देश में तक्षशिला से मगध और मगध से मैसूर तक मिले हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, प्रारंभिक बौद्ध धर्म ग्रंथों की रचना किसमें की गई थी? तो दोस्तों प्रारंभिक बौद्ध धर्म ग्रंथों की रचना मैंने जैसे आपकी बताया कि जनसाधारण भाषा थी उसमें पाली उसमें की गई थी, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा एक भारत में उत्पन्न सबसे बाद वाला बौद्ध धर्म का ग्रंथ है? तो दोस्तों भारत में उत्पन्न जो सबसे बाद वाला बौद्ध धर्म का ग्रंथ है ये आपका है वामसात पाक्षिणी, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर हो जाता है। इसकी जो रचना है ये दसवीं शताब्दी में की गई थी, तो इस प्रकार से ये भारत में उत्पन्न जो है बौद्ध का सबसे लास्ट वाला ग्रंथ है। अगला क्वेश्चन है, देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बौद्ध धर्म में बुल का संबंध बुद्ध के जीवन की किस घटना के साथ है? तो दोस्तों इसका जो संबंध है, बुल का संबंध है आपका जन्म से, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर हो जाता है। यहाँ पर मैं और आपको बता दूं, देखिए कमल और सांड यानी कि बुल, इसका जो संबंध होता है ये होता है जन्म से, ठीक है, तो ध्यान रखिए ये। और घोड़ा जो होता है ये गृह त्याग से संबंधित है बौद्ध धर्म में। पीपल जो है बोध वृक्ष बोलते हैं, ये ज्ञान से संबंधित होता है, ठीक है। पद चिन्ह निर्माण से एवं स्तूप जो है इनका संबंध मृत्यु से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुद्ध धर्म और संघ मिलकर कहलाते हैं। तो दोस्तों बुद्ध धर्म और जो संघ है ये मिलकर आपके त्रिरत्न कहलाते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर हो जाता है। क्या कहलाते हैं? त्रिरत्न कहलाते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सब इच्छा सब कष्टों का कारण है, इसका प्रचार करने वाला धर्म कौन सा है? तो दोस्तों मैंने आपको बताया कि इनका मत ही था यही कि जो इच्छाएं होती हैं यही सभी कष्टों का कारण होती हैं, बौद्ध धर्म का मत ही यही था। तो इस प्रकार से किससे संबंधित हो जाएगा? ये बौद्ध धर्म से संबंधित हो जाएगा, ठीक है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बौद्धों के पवित्र अवशेषों पर निर्मित गुम्बदाकार छत वाली अर्धगोलाकार संरचनाओं को क्या कहते हैं? तो दोस्तों ये जो संरचना होती है इसको बोलते थे स्तूप, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर यहाँ पर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, बुद्ध की मृत्यु किस वर्ष में हुई थी? तो दोस्तों जो भगवान बुद्ध थे इनकी जो मृत्यु हुई ये चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुई थी, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर हो जाता है। कहाँ पर हुई थी? अस्सी वर्ष की आयु में इनकी मृत्यु हुई थी, कुशीनगर में हुई थी, ठीक है। और इसे बौद्ध ग्रंथों में महापरिनिर्वाण कहा गया है, तो ये भी ध्यान रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारतीय इतिहास के निम्नलिखित युगों में से किसके दौरान क्षत्रिय एक विशिष्ट पहचान रखते थे? तो आंसर आपका हो जाएगा बुद्ध के युग में, ठीक है। बुद्ध के युग में क्षत्रिय एक विशिष्ट पहचान रखते थे। महात्मा बुद्ध एवं महावीर स्वामी क्या थे? स्वयं क्षत्रिय कुल से संबंधित थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में जैन धर्म का संस्थापक कौन है? तो दोस्तों भारत में जैन धर्म के संस्थापक कौन है? महावीर स्वामी, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर हो जाता है, जो कि चौबीसवें तीर्थंकर भी हैं जैन धर्म के। और तेईसवें तीर्थंकर की अगर बात करें तो ये थे पार्श्वनाथ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, वर्धमान महावीर ने परिनिर्वाण कहाँ प्राप्त किया? तो दोस्तों जो महावीर थे, वर्धमान महावीर, उन्होंने परिनिर्वाण प्राप्त किया था कहाँ? श्रवणबेलगोला में। और भगवान बुद्ध ने कहाँ प्राप्त किया था? कुशीनगर में। इन्होंने कहाँ प्राप्त किया? श्रवणबेलगोला में महापरिनिर्वाण प्राप्त किया, ठीक है। अब ये श्रवणबेलगोला जो है, जहाँ पर इन्होंने महापरिनिर्वाण प्राप्त किया था, सॉरी दोस्तों मैंने गलत यहाँ पर बता दिया है, महावीर ने पावा में वह परिनिर्वाण प्राप्त किया था, श्रवणबेलगोला में नहीं, पावापुरी में। पावापुरी आप सभी को पता होगा, पावापुरी में इन्होंने महापरिनिर्वाण प्राप्त किया था। पावापुरी कहाँ पर स्थित है? ये बिहार जो है, पावापुरी जो है बिहार राज्य के नालंदा जिले में स्थित है, ठीक है। और ये उस समय क्या थी? वर्धमान महा, ये उस समय जो है मल्ल महाजनपद की राजधानी हुआ करती थी, जो कि आपके बिहार राज्य के नालंदा जिले में स्थित है, ठीक है। तो यहाँ पर इन्होंने परिनिर्वाण प्राप्त किया था वर्धमान महावीर ने। मैंने श्रवणबेलगोला गलत बताया है, उसको करेक्ट कर लें। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जैन साहित्य को क्या कहते हैं? तो आंसर आपका यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अंग, ठीक है। दोस्तों जो जैन साहित्य है इसको आगम बोलते हैं, जिसका मतलब होता है सिद्धांत, ठीक है। इसके अंतर्गत क्या होता है? बारह अंग होते हैं, बारह उपांग होते हैं, दस प्रकीर्ण होते हैं, छः छेद सूत्र, चार मूल सूत्र एवं अनुपयोग सूत्र आते हैं, ठीक है। जो बौद्ध साहित्य है इसको त्रिपिटक कहा जाता है, ये ध्यान रखिएगा। जैन साहित्य को आपका आगम बोलते हैं, जिसमें अंग भी आता है, बारह अंग होते हैं। और जो बुद्ध साहित्य होता है उसे त्रिपिटक बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, दक्षिण भारत में प्रसिद्ध जैन केंद्र स्थित है। तो दोस्तों जो दक्षिण भारत में प्रसिद्ध जैन केंद्र है वो है आपका श्रवणबेलगोला, ठीक है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर हो जाता है। ये कहाँ पर है? ये कर्नाटक में के मैसूर में स्थित है श्रवणबेलगोला, ठीक है, तो ये ध्यान रखिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में सबसे पुराना लौह युग जुड़ा हुआ है। तो ये जुड़ा हुआ है आपका चित्रित, सॉरी चित्रित धूसर मृदभांडों के साथ, ठीक है। दोस्तों जो लोहे की प्राचीनता संबंधी साहित्यिक उल्लेखों की पुष्टि पुरातात्विक प्रमाणों से भी हो जाती है। अहिछन्न, अंतरजीखेड़ा, आलमगीरपुर, मथुरा, रोपड़, श्रावस्ती आदि स्थलों से लौह युगीन संस्कृत के अवशेष प्राप्त हुए हैं। इस काल के लोग एक विशिष्ट प्रकार के बर्तन का प्रयोग किया करते थे, जिसे चित्रित धूसर मृदभांड कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि छठी शताब्दी ईसा पूर्व मगध में किसका विशाल भंडार था? तो तब मगध में जो है लोहे का विशाल भंडार था, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस राज्य का नाम बताइए जिसने पहली बार युद्ध में हाथियों का इस्तेमाल किया। तो कौन सा वो राज्य था जिसने पहली बार युद्ध में हाथियों का इस्तेमाल किया था? तो आंसर आपका क्या हो जाएगा? मगध, ठीक है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आंसर सही हो जाएगा। ऐसा क्यों होता था? क्योंकि मगध के जो जंगल हुआ करते थे उसमें हाथियों की संख्या बहुत ज़्यादा पाई जाती थी, जिसका उपयोग जो है वो लोग सेना में किया करते थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्राचीन काल में स्रोत सामग्री लिखने के लिए प्रयुक्त भाषा थी। तो दोस्तों प्राचीन काल में स्रोत सामग्री लिखने के लिए जो प्रयुक्त भाषा थी वो थी आपकी संस्कृत, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका ए सही आंसर हो जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों क्या है, अगला क्वेश्चन है हेरोडोटस को माना जाता है। दोस्तों सभी को पता होगा जो हेरोडोटस है इसे इतिहास का जनक माना जाता है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर हो जाता है। अगला क्वेश्चन है, किसकी सेना ने ग्रीक शासक सिकंदर के साथ झेलम नदी के तट पर मुकाबला किया था? तो ये थी पोरस की सेना, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर हो जाता है। देखिए जो, जो दोस्तों यूनानी स्रोत हैं इनके अनुसार क्या है, पौरव राजा जो पोरस थे इनके साथ सिकंदर का प्रसिद्ध युद्ध जो कि हाइडस्पीज नदी के किनारे हुआ था। हाइडस्पीज नदी का मतलब इसे झेलम नदी भी कहते हैं, इससे पहले हाइडस्पीज नदी कहा जाता था। ठीक है, जो है इस युद्ध में क्या हुआ था कि पोरस की हार हुई थी, परंतु सिकंदर ने पोरस की बहादुरी से प्रभावित होकर उसके राज्य को वापस कर उससे मित्रता कर ली थी। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहूदियों के धार्मिक पाठ का नाम है। तो दोस्तों जो यहूदियों का धार्मिक पाठ है उसका नाम है मूसा संहिता। क्या नाम है? मूसा संहिता, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर हो जाता है। और इनका जो दोस्तों पूजा स्थल होता है ये सीना गौस के नाम से जाना जाता है, तो ये भी ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में मग, निम्नलिखित मगध के राजवंशों को काल क्रमानुसार लिखिए। तो दोस्तों इसमें काल क्रमानुसार लिखेंगे तो आपका आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि पहले कौन सा आएगा, हर्यक वंश, फिर उसके बाद आपका आएगा शिशुनाग वंश, फिर उसके बाद आपका आएगा नंद वंश, और फिर उसके बाद लास्ट में आएगा आपका मौर्य वंश। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, यूनानियों को भारत से बाहर किसने निकाला था? तो दोस्तों यूनानियों को भारत से बाहर निकालने वाले कौन थे? तो वो थे आपके चंद्रगुप्त मौर्य, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर हो जाता है। ठीक है, जो चंद्रगुप्त मौर्य थे इन्होंने यूनानियों को भारत से बाहर निकाला था। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों हमारा है, निम्नलिखित नामों से प्राचीन भारत के चिकित्सकीय त्रय की पहचान कीजिए। तो दोस्तों चिकित्सीय त्रय के नाम से किसे जाना जाता था प्राचीन भारत में? तो वो आपका आंसर हो जाएगा option number C, Charak, Sushruta और वाग्भट। ये जो थे ये चिकित्सीय त्रय के नाम से जाने जाते थे। ये तीनों ही क्या थे, चिकित्सक आयुर्वेद में सिद्धहस्त थे। ठीक है, तो ये थे दोस्तों आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। इसी तरह से सीरीज कंटिन्यू आपकी जारी रहेगी और जब तक कि सारी हिस्ट्री यानी कि एंशिएंट हिस्ट्री, मॉडर्न हिस्ट्री और मिडवल हिस्ट्री सारे के सारे चैप्टर हम लोग इसमें फिनिश करेंगे और जितने भी उसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं सब हम लोग देखेंगे, साथ में उसके डिस्क्रिप्शंस को भी देखेंगे। इसी तरह से आपको राजनीति शास्त्र, इस, इसी तरह से आपको भारतीय राज्य व्यवस्था और जो है और भी आगे वीडियोस मिलेंगे। साथ में आपको इंग्लिश का वीडियो प्रोवाइड होगा, जो आपके सिनोनिम एंटोनिम है, एडियम्स फ्रेजेस है, महत्वपूर्ण वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन, ये सारे वीडियोस आपको मिलेंगे। तो इन सब के लिए आप हमारे वीडियोस को जरूर देखें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं इसी सीरीज के नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।